हेलो बच्चों, नमस्कार। मैं अमृता गुप्ता आपके अपने चैनल Amrita mam classes पर आपका स्वागत करती हूँ। बनवरी मिक्सचर में आप क्या करते हैं, किसी भी कंपाउंडिंग प्लास्टिक को क्या करते हैं, मिक्स करते हैं। इसमें क्या होता है, दो कॉन्ट्रैक्ट रोलिंग स्पाइरल शेप में ब्लेड होते हैं जो क्या होते हैं, सिलेंड्रिकल हाउसिंग के द्वारा एक दूसरे से इंटरसेक्ट होते हैं एक ब्लेड के माध्यम से, और वो ब्लेड इनको क्या करता है, सर्कुलेटिंग, हीटिंग और कूलिंग मीडियम को क्या करता है, प्रोवाइड कराता है। बनबरी मिक्सचर में जो हमारा डॉग हो, डॉग होता है वो क्या करता है, अच्छे से मिक्स करता है, स्पाइरल रोटेशन होता है और अपोजिट डायरेक्शन में 30 से 40 रोटेशन पर मिनट क्या करता है, मूव करता है। इसमें क्या होता है, शियरिंग एक्शन भी बहुत ज़्यादा होता है, पावर इनपुट भी बहुत ज़्यादा है, 1200 किलो वाट पर 250 केजी के लिए आपका प्रयोग किया जाता है। उसके बाद बेटे जो हमारा बनबरी मिक्सचर है उसका प्रयोग हम किसी भी पीवीसी के मिक्सिंग के लिए, रिफाइनिंग के लिए, रॉ मटेरियल की, रा रबड़ के लिए, सिंथेटिक रबड़ के लिए, रेजिन के लिए और एसफॉल्ट के लिए, सेलुलोज के लिए, ईवीए के लिए इत्यादि के लिए हम करते हैं। आपको यहाँ फिगर में दिख रहा होगा कि जो भी हमारा बेसिक ऑपरेशन साइकिल होता है बनबरी मिक्सचर में, पहले तो हम ऑपरेशन को स्टार्ट करते हैं, फिर डिस्चार्ज डोर क्लोज होता है। सबसे पहले ऑपरेशन को स्टार्ट करते हैं, फिर डिस्चार्ज लो क्लो, क्लोज हो जाता है। डिस्चार्ज जो डोर होता है वो क्लोज होता है रैम के ऊपर उठने से और हापर के डोर को ओपन करने से। उसके बाद हम कंपाउंड को इनपुट करते हैं, फिर मिक्सिंग स्टार्ट हो जाती है, फिर हम हॉपर को क्लोज कर देते हैं। उसके बाद हम कार्बन को भेजते हैं, फिर उसके बाद मिक्सिंग पीरियड हम देखते हैं, फिर रैम को ऊपर उठाते हैं, फिर ऑयल को इंजेक्ट करते हैं, फिर रैम को डाउन करते हैं, फिर रैम को अप और डाउन करते हैं, रैम को फिर फ्लोट करवाते हैं, फिर ओपन डिस्चार्जिंग डोर का प्रयोग करते हैं। उसके बाद हम नेक्स्ट साइकिल को क्या करते हैं, स्टार्ट करते हैं। और कुछ हमारे कंट्रोलेबल फैक्टर्स हैं जो बनबरी मिक्सचर में हमें कंट्रोल करना चाहिए। पहला तो हमारा है बैच का साइज। बैच का साइज मतलब कितना हम मटेरियल को यूज़ कर रहे हैं, फिर कौन कौन से एडिटिव के क्या क्या सीक्वेंस हैं, ये भी होना बहुत ज़रूरी होता है। जो सिलेंडर प्रेशर होता है इसका प्रयोग करते हैं, फिर रोटे रोटेशनल स्पीड कितना रहना चाहिए इसका भी हम ध्यान रखते हैं, फिर मिक्सिंग टाइमिंग कितना होना चाहिए, ये सबसे ज़्यादा मेन इंपॉर्टेंट फैक्टर होता है। उसके बाद उस फिनिश मिक्स का चैम्बर का रोटेशन का टेम्परेचर क्या क्या होना चाहिए ये भी हम देखते हैं, और मिक्सिंग के लिए कितनी एनर्जी की रिक्वायरमेंट है ये भी हम देखते हैं। तो बच्चे आज की क्लास को यहीं कंक्लूड करते हैं और आगे के लेक्चर को आगे कंटिन्यू करेंगे। धन्यवाद।